नम्सकार दोस्तो मोगरा मेडिसीन में आपका स्वागवत है तो दोस्तो आजकी सुड़े में हम बात करने वाले हैं Megapind Capsule के बारे में इस कैपसule के uses, doses, फाइदे और इसके side effect के बारे में तो दिशे दोस्तो यह हे Megapind 500 Capsule इसकी manufacturing की बात करें तो ये एरिस्टो फार्मसोटिकल कमपनी दारबने ही जाती है जो की बहुत ही अच्छी कमपनी है और दोस्तो इसके कॉंपोजिशन के बात करें तो इसमें आपको MP-silin और क्लोकसा-silin देखने को मिल लगा और दोस्तो इसकी MRP के बात करें तो ये 10 कैपसुल का पत्ता आपको 60 रुपए में आज की डेट में भारत में कौनसे भी मेडिकल शोप पर इजली मिल जाएगा पर दोस्तो ये ये कैपसुल आपको without prescription नहीं मिल सकता तो चलिए दोस्तो अब हम इसके usage या फिर फाइदे के बारे में चान लेते हैं इस कैपसुल का इस्तमाल bacterial infection में किया जाता है ये मेड़ापिन कैपसुल दो एंटवाटिक्स, ampicillin और cloxicillin का मिश्रन है इसका उपयोग bone infection में मतलब अड़ी के संक्रमान में किया जाता है यूरिन इंफेक्शन में किया जाता है और इसका इस्तमाल bacterial संक्रमान में किया जाता है और दोस्तो इसका इस्तमाल bronchitis infection में किय तो दोस्तोлом को अपने डौक्टर्ष द्वारा निर्धारित समय के नुसर लेना है या फिर ये कैप्टर्ष डॉक्टर्ष द्वारा बीड़ी दिया जाता है। मतलब दिन में दो बाल बोजन के बाद और दोस्तों इस कैपसुल का सेवन करने से कुछ नॉर्मल साइड इफेक्ट भी हो सकते हैं जैसे कि एलर्जिक रेक्शन होना, मिचली आना, पेट में दर्द होना, डायरिया लगना या दस्त होना इसे नॉर्मल साइड इफेक्ट हो सकते हैं तो दोस्तों कभी भी इस कैपसुल का सेवन करने से पहले आप अपने डॉक्टर का सला जरूर ले उसके बाद ही इसका सेवन करे या फिर यूज़ करे और दोस्तों जानकर रिच लगे होगी तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब जरूर करे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में